Welcome friend, दोस्तों नमस्कार। स्पेशल बात करने वाले हैं UPSI स्पेशल कैंडिडेट के लिए। यहाँ पर देखिए अब तूल जो है तेजी के साथ पकड़ता ही जा रहा है। अब आपके री एग्जाम की जो मांग है बहुत तेजी के साथ हो रही है। बहुत से यूट्यूबरों ने इसको आवाज़ उठाना चालू कर दिए हैं। अब बैक टू बैक रीट पड़ने वाली है। रीट जो है एक पड़ चुकी है, दो रीट और पड़ने वाली है, दो रीट और जारी मतलब पड़ने वाली है। कहाँ पे याचिका डलने वाली है? High court में। कहाँ पे? High court इलाहाबाद में याचिका डलने वाली है। एक सोमवार को पड़ जाएगी, ठीक है, और एक दिन पड़ेगी, उसका डेट बता दूंगा। एक सोमवार को पड़ने वाली है। और आपको पता है अब बहुत से यूट्यूबर इसमें आ गए हैं, एक्टिव हो चुके हैं कि भैया इसमें धांधली बहुत बड़े तरीके से बड़े पैमाने पे हुई है, अब इसकी जांच होनी चाहिए। जांच नहीं, अब डायरेक्ट री एग्जाम की बात कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे भर्ती बोर्ड ने साफ साफ मना कर दिया था कि भैया हम बिल्कुल भी ये तो निराधार है, सारी चीज़ें हम आपको ऑलरेडी से बता ही चुके हैं, बार बार बता रहे हैं कि उन्होंने बगैर जाँच किए सारी चीज़ों को खारिज कर दिए, सारी चीज़ें मना बिना जांच किए खारिज कर दिए। इसका मतलब है कि जाहिर सी बात है वो जांच करना नहीं चाहते हैं। और इसके बाद यहाँ पे बच्चे कहाँ शरण लिए? High court में शरण लिए, वहाँ पे पहुँच गए हैं। रीट भी पड़ चुकी है, इसका फैसला जो है 24 तारीख तक आ जाएगा एक रीट का, ठीक है। और यहाँ पे बैक टू बैक दो रीट और पड़ने वाली हैं, क्योंकि जो मजबूत तो है ही है, जो रीट पड़ी हुई है मजबूत है, क्योंकि बहुत बहुत पावरफुल वकील है, आप सभी को पता है। और यहाँ पर देखिए आप लोग बिल्कुल भी इस चैनल के साथ जुड़े रहिए अंत तक, जब तक ये सारी चीज़ें फाइनल हो नहीं जाती, जब तक पूरी जांच हो नहीं जाती, तब तक यहाँ पे जुड़े रहिएगा, क्योंकि सारी जानकारी आपको इस पर कंटिन्यू मिलती रहेगी। बड़ा स्कैम हुआ है, आपको पता ही है, बैक टू बैक स्कैम हुए हैं। यहाँ पे जो बच्चा पीईटी में 37 नंबर लाता हो उसके डायरेक्ट 156 क्वेश्चन सही हो रहे हो, 154 क्वेश्चन सही हो रहे हैं, सोच लो कितने बड़े धुरंधर हैं, ठीक है। तो जाहिर सी बात है सारी चीज़ें स्कैम हो चुका है। जानकारी आपको सारे प्रूफ आपको दिखाई चुके हैं और बहुत से कोचिंग वाले जो हैं प्रूफ को एकत्रित कर रहे हैं, एकत्रित कर चुके हैं, ठीक है, एकत्रित कर चुके हैं, जो कि पेश करने वाले हैं। कहाँ पे? High court में पेश करेंगे, High court में उसको पेश करेंगे, सारी चीज़ें देंगे। अब उसको देखने के बाद जाहिर से पता चल जाएगा, क्योंकि सबूत ऐसे ऐसे सबूत मिल चुके हैं, ऐसे ऐसे सबूत मिल चुके हैं जो कि दिखाने के लिए काफ़ी हैं। ऐसे ऐसे सबूत हैं जो दमखम रखते हैं री एग्ज़ाम कराने के लिए। तो भैया यहाँ पे देखिए, क्योंकि यहाँ जांच होनी चाहिए थी, इसलिए बच्चे संतुष्ट नहीं हुए। किससे? भर्ती बोर्ड से संतुष्ट नहीं हुए, इसलिए वहाँ पर रीट पड़ गई है। अब रीट पड़ गई है तो इसकी बात अब पूरी इसमें जांच होगी। जांच होने के बाद सारी चीज़ें पता चलेगी। अगर लगता है कि भाई ये फर्जी तरीके से हुए हैं, जिनका पेट में 37 स्कोर आ सकता है, 2-3 महीने में उसके स्कोर कैसे 156 जा सकते हैं, नामुमकिन है। वो भी खासकर 4200 पे ग्रेड की जॉब में UPSI की इतनी हलवा जॉब नहीं है जो कि इतनी आसानी से सबको मिल जाए। क्वेश्चन भी इतना हलवा नहीं पूछा था कि आसानी से बच्चा कर ले। हलवा क्वेश्चन पूछता तो बात दूसरी थी, टाइमिंग कम था, 120 मिनट थे, क्वेश्चन 160 थे और बच्चा करके आ रहा है, यानी जो फर्जी हैं वो करके आ रहे हैं 159, 156, इतने क्वेश्चन करके आ रहे हैं, ठीक है।
ये सारी चीज़ें हैं जो चैनल जो है एक्टिव हो चुके हैं, बहुत चैनल हैं और बहुत सारी चीज़ें बात भी हो चुकी है, सारी चीज़ें हो रही हैं, एकदम अच्छे तरीके से हो रही हैं। अब इसमें तूल पकड़ लिया है बहुत तेज़ी के साथ, बहुत तेज़ी के साथ अब सारी चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, क्योंकि अब यहाँ पे टोटल बच्चे जितने हैं अब साथ आ चुके हैं और कोचिंग वाले भी बहुत साथ आ चुके हैं। और गुजारिश है जो कोचिंग वाले भी साथ नहीं आए हैं, सब लोग साथ आइए, इसको जांच उठाइए, मांग कीजिए, नहीं तो बच्चे जो ईमानदार वाले बच्चे हैं रोएंगे, वो रोएंगे किस लिए, क्योंकि फर्जी वाले बच्चे सिलेक्शन ले जाएंगे और इनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो प्लीज़ आइए सब लोग, जितने बड़े कोचिंग वाले होंगे, छोटे कोचिंग वाले और भी जितने होंगे, अभी वीडियो इस पर नहीं बनाए तो इस पर वीडियो बनाइए, क्योंकि रीट पड़ चुकी है, याचिका डल चुकी है और पड़ने वाली है। अब इसमें बड़े बड़े लोग आ चुके हैं, एक्टिव हो चुके हैं और पावरफुल वकील को किया जा रहा है, क्या एकदम सुपर डुपर पावरफुल वकील को किया जा रहा है, जो कि यूपीपी एग्ज़ाम आप सभी को पता है कि नहीं पता है, यूपीपी 41,520 में पेपर लीक हुआ था और पेपर लीक होने के बाद यही सारी जानकारी हुई थी भर्ती बोर्ड ने, उसमें यही बच्चे लोग सब मिल के, उसके बाद यहाँ पे कुछ लोग आए यहाँ पे, और आने के बाद रीट पड़ी कहाँ पे, High court में रीट पड़ी। रीट पड़ने के बाद जांच हुई, जांच होते ही सारी चीज़ें भर्ती बोर्ड के खिलाफ पाई गई। मतलब कहने का मतलब यह है कि भर्ती बोर्ड को साफ साफ बता दिया कि भैया इसमें पेपर लीक हुआ है, धांधली हुई है। तब High court ने साफ साफ बोल दिया कि इसको आप री एग्ज़ाम कराइए, आपको फिर से री एग्ज़ाम कराना होगा। तो तुरंत भर्ती बोर्ड का वो जवाब आया, फिर वो लोग बोल दिए कि भाई हम इसको री एग्ज़ाम कराने वाले हैं। तो री एग्ज़ाम हुआ था 2018 वाली वैकेंसी में 41,520 में पेपर लीक हुआ था। High court में बच्चे रीट डाले, रीट डालने के बाद वहाँ पे बच्चों की जीत हुई। जीत होने के बाद साफ साफ High court ने बोल दिया इसको री एग्ज़ाम कराइए, भर्ती बोर्ड के री एग्ज़ाम करने के लिए बोले और री एग्ज़ाम का नोटिफिकेशन जारी हुआ। फिर से उसके 2-3 महीने बाद एग्ज़ाम फिर से हुआ सभी बच्चों का, क्या एक शिफ्ट का नहीं, लीक हुआ पेपर 2-3 सेंटर पे, पेपर पूरा रद्द हुआ यूपी का, ठीक है, पूरे सेंटर का परीक्षा रद्द हुई है, क्योंकि जो लीक हुआ जरूरी नहीं कि उसी पेपर पे उसी सेंटर पे हो। लीक होने का मतलब यह है व्हाट्सएप पे लीक हुआ तो बहुत लोगों के पास पहुंच चुका था पेपर, ठीक है, इसलिए पूरी की पूरी परीक्षा जो है रद्द हो चुकी थी। और इसमें एक सेंटर की बात नहीं हुई, हर शिफ्ट की, कहीं 16 तारीख में फर्स्ट फेज में हुआ है, वो 156 क्वेश्चन किए हैं, कहीं 22 तारीख वाले किए हैं, कहीं 25 में हुआ है, कहीं 17 में हुआ, ऐसे ऐसे करके हुए हैं। तो सोचो कितना ज़्यादा बड़ा स्कैम हो चुका है। अगर भैया इसमें आप लोग साथ नहीं दोगे, साथ आपको देने पड़ेगा, जितने बच्चे होंगे सबको जोड़ लो, कोई बच्चा कमी नहीं रहे, जितने सब के सब जोड़ लो। और यहाँ पे अब तेज़ी के साथ काम चल रहा है, बहुत तेज़ी के साथ, ठीक है, बहुत तेज़ी के साथ काम चल रहा है, सब एक्टिव हो चुके हैं, सबसे बात हो चुकी है। अब याद रखना रीट पड़ने वाली है, सोमवार को रीट पड़ जाएगी, और जो रीट पड़ चुकी है ऑलरेडी से जो पड़ चुकी है उसका फैसला 24 तारीख तक आ जाएगा, ठीक है। बाकी सारे सबूत को कलेक्ट कर लिए गए हैं, लाइन पे बने रहना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जरूरत पड़ेगी तो आप सबके लिए एक टेलीग्राम लिंक बना दूंगा, आप लोग उस पर ऐड हो जाना। टोटल जितने सारे बाकी सबूत तो मिल ही चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आपके पास कोई एक्स्ट्रा सबूत कोई और है, सबूत हाथ लगा है तो उसको कमेंट कर देना। क्या कमेंट करना है, जिसका भी सबूत आपको मिला होगा उसका registration number, date of birth, किस शिफ्ट में एग्ज़ाम था और एग्ज़ाम कब था, सब कुछ अच्छे से लिख के कमेंट में कर देना। उसके बाद उसको हम यहाँ पे PDF form में उसको सेव करके रख लेंगे, ठीक है। बाकी हम इसको कहाँ पे देंगे सबूत को, आगे जो आगे आए हैं उनके पास हम इसको सेंड कर देंगे, जो कि सारी जानकारी आपको बता दूंगा क्या क्या सारी चीज़ें होने वाली है। बाकी इतना याद रखना, सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, सबूत वगैरह मिल चुका है, कलेक्ट हो चुके हैं, PDF form में सब कुछ बनवा चुके हैं, पेज वगैरह सारी चीज़ें जो सामने सब पेश करना है वो सारी चीज़ें हो चुकी हैं, बिल्कुल भी निश्चिंत मत रहना। बाकी आपको क्या करना है, सिर्फ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, सारी जानकारी ताकि आपको इसी मिले, और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को चैनल को सब्सक्राइब करवाओ ताकि इस पर सारी निष्पक्ष तरीके से जाँच हो। और लगता है कि फर्जी हो चुका है तो भैया सब कुछ ये सबको सोच लो अब क्या होना चाहिए। अब जाहिर सी बात है, अगर इसमें फर्जी हुआ है तो कैंसिल होना चाहिए, अगर फर्जी नहीं हुआ है तो वैकेंसी अच्छे से होनी चाहिए, बस यही है। बच्चे की तो यही मांगे। कहने का मतलब जो फर्जी हुए हैं, लगता है कि भाई 37 मानने वाला कैंडिडेट 156 क्वेश्चन नहीं कर पाएगा, तो जाहिर सी बात है बहुत बड़ा धांधली हुई है। कुछ बच्चे बोल रहे होंगे, अभी कुछ लोग धुरंधर होंगे, बोलेंगे सर हम किए हैं, हम इतना क्वेश्चन किए, 110 क्वेश्चन किए, 120 क्वेश्चन किए, हम जानते हैं आप लोग मेहनत की हो, आपका मेहनत से आपका स्कोर आया हो। तो भैया सोच लो जो 155 वाले हैं ये कुछ लोग नहीं हैं, बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा हैं। आप लोग को सब चक्कर में आप लोग को मालूम होगा कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका 90 पे भी सिलेक्शन हो सकता है, 90 भी सिलेक्शन हो सकता है, वो लोग वंचित रह जाएंगे, उन सबका नहीं होगा। जो मेहनत किए होंगे जिनका 90 भी आ रहा होगा, मान लो किसी कारण वो 90 आ रहा होगा, 95 आ रहा होगा, तो उनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा किसी भी हालत में। ये सब फर्जी तरीके से इनका हो जाएगा, तो आप लोग को बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। इन मेहनत करने वाले बच्चों का सिलेक्शन नहीं होगा, फर्जी जो किए हैं, जो पैसा देखे हुए उनका सिलेक्शन 100% हो जाएगा। इसीलिए लड़ाई लड़ी जा रही है, बाकी कोई दिक्कत नहीं। आप लोग तेज़ हो, तर्रार हो। और एग्ज़ाम अगर री एग्ज़ाम हुआ, अगर री एग्ज़ाम के बाद भी अगर होती है सारी चीज़ मिलने के बाद, यानी सब कुछ जांच होने के बाद अगर High court की तरफ से फैसला आता है कि भाई ये री एग्ज़ाम होना चाहिए, इसमें धांधली बहुत बड़े पैमाने पर हुई है, तो आपका री एग्ज़ाम बहुत जल्दी होगा, 1-2 महीने, 3 महीने, 4 महीने के अंदर हो जाएगा एग्ज़ाम, ठीक है। री एग्ज़ाम अगर री एग्ज़ाम नहीं होता तो आपका रिजल्ट जो है आ जाएगा, सारी चीज़ें प्रक्रिया जैसी चल रही है ऐसी चलेंगी, ठीक है। बाकी High court में सब कुछ पड़ गया तो उसको देखना ही पड़ेगा, क्योंकि High court के बाद जब तक जवाब नहीं आएगा तब तक प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ पाएगी। जब तक परमिशन कहाँ के नहीं आएगी, जब तक High court की परमिशन अब नहीं आती है तब तक प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ेगी, ठीक है। रिजल्ट आ जाएगा लेकिन वैकेंसी कंप्लीट नहीं हो पाएगी। क्यों? क्योंकि रीट पड़ चुकी है। जब तक इन बच्चों का फैसला नहीं आएगा तब तक वैकेंसी 100% आगे नहीं बढ़ने वाली है किसी भी हालत में, ठीक है, याद रखना। अभी जानकारी जो यहाँ पे रीट पड़ी गई है और जो पढ़ने वाली और है, ये सारी जानकारी जज साहब इकट्ठा करेंगे, एकत्रित करेंगे।
अगर उनको लगता है इसमें फर्जी हुआ है तो उसमें जांच होनी चाहिए। जांच होने के बाद सब कुछ दूध का दूध पानी पानी हो जाएगा। ऐसा यूपीपी 41,520 में हुआ था, जो कि ऑलरेडी से आपको बता चुके थे। पेपर लीक एग्जाम री एग्जाम हुआ था, पूरे के पूरे री एग्जाम हुए थे, पूरा का पूरा पेपर कैंसिल हो चुका था, ठीक है। तो इसमें वही टीचर जो री एग्जाम आपको पता ही होगा, आपको नहीं पता होगा लेकिन आपको आने वाले वीडियो में बता दूंगा, जो जिन्होंने यूपीपी का, याद रखना अभी बता दे रहा हूँ, जिन्होंने यूपीपी का एग्ज़ाम को कैंसिल करवाए थे वही टीचर सामने आ चुके हैं। और बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़े पैमाने तरीके से बहुत लोग आए हैं जो कि एक्टिव हो चुके हैं एकदम। जो यूपीपी परीक्षा कैंसिल करवाए थे वही आ चुके हैं। तो सोच लो कितने बड़े वकील को हायर करने वाले हैं, कितने बड़े वकील को हायर करने वाले हैं और इस पर क्या एक्शन होने वाला है जान लेना। बहुत बड़े वकील हैं जो कि ये हैं, ठीक है। तो बहुत पावरफुल के साथ इसमें जांच होने वाली है, आप लोग एक्टिव रहना, उसको भी सारी जानकारी आपको बता दूंगा। कौन टीचर है, सरप्राइज है, आपको बहुत ही जल्दी आपको बताने वाले हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर देना, बहुत पावरफुल चैनल है, ठीक है। तो बहुत सी सारी जानकारी आपको इस पर मिलने वाली है, अभी नाम नहीं लूँगा, बाकी आने वाले वीडियो में सारी जानकारी आपको पूरा पूरा सब कुछ क्लियर कर दूंगा और सारी चीज़ें आपको बता देंगे, कौन से चैनल है, क्या सारी चीज़ें हैं, कौन कौन से टीचर आए हुए हैं, कौन कौन से चैनल एक्टिव है, कौन कौन से लोग वहां पे पहुंचे हुए हैं High court में। सारी जानकारी आपको इसी चैनल पे आने वाले वीडियो में देने वाले हैं। तो भैया भाई चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा इसको ग्रुप में शेयर कर दो। अब तो 100% आर पार की लड़ाई है, 100% आर पार की लड़ाई है, बहुत ही कांटे की टक्कर हो चुकी है भर्ती बोर्ड वर्सेस अब यहाँ पे देखिए High court हो चुका है, कांटे की टक्कर इनमें है। जब तक इनमें फैसला नहीं आता है तब तक ना तो भर्ती प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, जब तक इनका फैसला नहीं, जब तक High court का फैसला नहीं आ जाता तब तक भर्ती प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ेगी। और आपको लगता है कि सारी जानकारी जांच होने के बाद 100% सेफ पाई जाती है तो भर्ती स्मूथली बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ेगी। अगर लगता है इसमें फर्जी हुआ है तो भैया कड़वा सच है, याद रखना। अगर भर्ती में धांधली हुई है तो 110% मान लो वैकेंसी कैंसिल हो जाएगी। कैंसिल होने का मतलब है री एग्ज़ाम आपका होगा, ठीक है, री एग्ज़ाम होगा और इसमें जांच होनी चाहिए थी, जो कि जांच होने के लिए सारी चीज़ें की गई हैं, रीट वगैरह दायर की गई हैं, सब कुछ हो चुका है, रेट नंबर मिलने वाला है और रीट पड़ने वाली और है, ठीक है, एक्टिव हो चुके हैं। बाकी आने वाले वीडियो में सारी जानकारी बताऊँगा। बहुत तेज़ी के साथ प्रक्रिया अब चालू है, एकदम एक्टिव हो चुके हैं सब लोग बहुत पावरफुल के साथ। बाकी जो चैनल वाले एक्टिव नहीं हुए तो प्लीज़ आइए, वीडियो इस पर बनाइए, सारी चीज़ें बच्चों को जानकारी दीजिए। बाकी चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करना, सब्सक्राइब करना। अब ये बात उठ चुकी है, अब ये लास्ट तक जाएगी, लास्ट तक जाएगी, जब तक ये फाइनल सुनवाई नहीं हो जाती, जब तक फैसला नहीं हो जाता, तब तक इस पर कोई रुकने वाला नहीं है। कंटिन्यू वीडियो आती रहेगी, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। आप देखो आर पार की लड़ाई क्या होती है, या तो आर होगा या तो पार होगा, आने वाला वक्त बताएगा। बहुत ही जल्द बहुत ही जल्द, बहुत ही कुछ ही दिनों में, यानी कुछ ही दिनों में आने वाले वीक में सब कुछ क्लियर पता चल जाएगा क्या चीज़ होने वाली है। जो बच्चों को लगता होगा इसमें फर्जी नहीं हुआ है तो वो लोग हैप्पी होंगे, अगर लगता होगा विजय उनकी होने वाली है इसमें फर्जी होंगे तो विजय वो लोग होंगे जो एग्जाम की मांग कर रहे हैं। ठीक है, आने वाला वक्त बताएगा। जो आपके ग्रुप होंगे प्लीज़ इसको शेयर कर देना और जितने भी नए बच्चे होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसमें लगभग 25 से 30 हज़ार बच्चे, 40 से 50 हज़ार बच्चे जुड़ने चाहिए कम से कम। तेज़ी के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, जुड़े, और आपको ज़रूरत पड़ेगी तो आपको इलाहाबाद बुलाएंगे, यानी प्रयागराज में आपको बुलाएंगे, सभी को आना पड़ेगा। ठीक है, ज़रूरत पड़ी तो। बाकी एक्टिव रहना, घर को अभी सपोर्ट करते रहो, शेयर करते रहो ताकि इन्फॉर्मेशन सभी के पास पहुँच सके। ठीक है, अब इस पर उठे ही आवाज़ तो लास्ट तक जाएगी, दबेगी बिल्कुल नहीं जब तक जाँच नहीं होती, फाइनल कंक्लूजन निकल के नहीं आता तब तक सारी चीज़ें होती रहेंगी। चैनल को सब्सक्राइब करो, ऑलवेज आपके साथ हैं, गलत आपके साथ नहीं होने देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you, धन्यवाद।